नमस्कार, चैनल में आपका स्वागत है। आज हम समुद्री घोड़ों की मनमोहक दुनिया की यात्रा कर रहे हैं। ये पानी के नीचे की पहेलियाँ न केवल देखने में मनमोहक हैं, वे अपनी अनूठी शारीरिक रचना और अद्भुत प्रजनन भूमिकाओं के साथ मछली की रूढ़िवादिता को खारिज करते हैं। तो अपना वर्चुअल स्कूबा गियर लें और आश्चर्यचकित होने के लिए तैयार रहें। सी हॉर्स भेष बदलने में माहिर आइए उस प्रतिष्ठित सी हॉर्स सिलहूट को खोलकर शुरुआत करें। उनका घोड़े जैसा सिर सिर्फ दिखावे के लिए नहीं है। यह उन्हें समुद्री घास और समुद्री घास के घने पानी के नीचे के जंगलों में नेविगेट करने में मदद करता है। उनके शरीर हल्की हड्डी की प्लेटों में घिरे हुए हैं, जो उनकी चपलता में बाधा डाले बिना आश्चर्यजनक सुरक्षा प्रदान करते हैं। लेकिन असली चमत्कार उनकी गिरगिट जैसी छलावरण क्षमता में निहित है। समुद्री घोड़े अपने परिवेश में सहजता से घुलने मिलने के लिए तेजी से रंग और बनावट बदल सकते हैं, जिससे वे शिकारियों और बेखबर शिकार दोनों के लिए अदृश्य हो जाते हैं। Sea horse habitat, a world of colour and coral. समुद्री घोड़े गहरे समुद्र के प्रशंसक नहीं हैं। वे दुनिया भर में उथले उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण जल का गर्म आलिंगन पसंद करते हैं। जीवन से भरपूर जीवंत प्रवाल भित्तियों, लहराते समुद्री घास के मैदानों और मैंग्रोव वनों के आश्रय स्थलों के बारे में सोचें। ये पारिस्थितिक तंत्र छोटे क्रस्टेशियंस का एक समूह उनका प्राथमिक भोजन स्रोत प्रदान करते हैं और महत्वपूर्ण छलावरण अवसर प्रदान करते हैं। सी हॉर्स आश्चर्य डैड्स नर्सरी पर शासन करते हैं। अब वास्तविक कथानक में बदलाव के लिए कमर कस लें। समुद्री घोड़े जानवरों के साम्राज्य में पारंपरिक लिंग भूमिकाओं की पटकथा को पलट देते हैं। यहाँ पुरुष ही होता है गर्भवती। एक विस्तृत प्रेमालाप अनुष्ठान के दौरान मादा अपने अंडे नर के पेट पर एक विशेष थैली में जमा कर देती है। फिर वह अंडों को निषेचित करता है और उन्हें कई हफ्तों तक अपने साथ रखता है, महत्वपूर्ण पोषक तत्व और ऑक्सीजन प्रदान करता है, जब तक कि वे छोटे समुद्री घोड़े नहीं बन जाते जो समुद्र का पता लगाने के लिए तैयार होते हैं। खतरे में समुद्री घोड़े, कार्रवाई का आह्वान। अफसोस की बात है कि इन मनोरम प्राणियों को अनेक खतरों का सामना करना पड़ता है। प्रदूषण और तटीय विकास उनके नाजुक आवासों पर कहर ढा रहे हैं। मछली पकड़ने की अस्थिर प्रथाएँ भी एक खतरा पैदा करती हैं, क्योंकि समुद्री घोड़ों को कभी-कभी पारंपरिक चिकित्सा में उपयोग के लिए पकड़ा जाता है या विदेशी मछली घर पालतू जानवरों के रूप में बेचा जाता है। अच्छी खबर, हम सब फर्क ला सकते हैं। महासागर संरक्षण के लिए समर्पित संगठनों का समर्थन करके और टिकाऊ मछली पकड़ने की प्रथाओं की वकालत करके हम यह सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं कि ये पानी के नीचे के चमत्कार हमारे समुद्रों की शोभा बढ़ाते रहे।
निष्कर्ष, समुद्री घोड़े, महासागरीय आभूषण, जिनकी हमें रक्षा करनी चाहिए, समुद्री घोड़े समुद्र की अविश्वसनीय विविधता और आश्चर्य का प्रमाण है। उनके उल्लेखनीय छद्मवेश से लेकर उनकी क्रांतिकारी पालन पोषण शैली तक, वे हमें आश्चर्यचकित करना कभी नहीं छोड़ते, लेकिन वे हमारे समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के नाजुक संतुलन की भी याद दिलाते हैं। आइए इन पानी के नीचे के गहनों की सुरक्षा के लिए मिलकर काम करें और सुनिश्चित करें कि आने वाली पीढ़ियां समुद्री घोड़ों के जादू का अनुभव कर सकें। कार्रवाई के लिए बुलावा याद रखें, हर छोटा सा अंश मायने रखता है। यदि आपको आज समुद्री घोड़ों के बारे में सीखने में मजा आया तो अंगूठे ऊपर बटन दबाएं और समुद्री जीवों की आकर्षक दुनिया में और अधिक रोमांच के लिए सदस्यता लें।